नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों की ओर। श्री वैष्णव बैरागी समाज की बैठक नेमावार में समाज की धर्मशाला के नवनिर्माण के लिए बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर जगदीश शर्मा एवं विशेष अतिथि कमल बैरागी, प्रदेश उपाध्यक्ष देवास जिला अध्यक्ष डॉक्टर राजेश बैरागी की उपस्थिति में रखी गई।
सर्वप्रथम भगवान विष्णु जी के चित्र पर दीप फूल एवं महाआरती कर अतिथियों का स्वागत किया गया। बैठक में निर्णय लिया गया कि समाज की धर्मशाला नेमार में बने लेकर प्रस्ताव पारित किया गया। कई समाज बंधुओं ने पोशाक की उनका समाज बंधुओं ने स्वागत किया। यह भी अवगत कराया गया कि समाज की धर्मशाला हेतु भूखंड भी उपलब्ध है। बैठक को संबोधित श्री विष्णुदास बैरागी, रामदास जी, प्रहलाद जी, डॉक्टर मनोज बैरागी, राम भरोस जी, विष्णुदास बैरागी, संतोष बैरागी सहित समाज के वरिष्ठ लोग उपस्थित रहे। BCN NEWS के लिए देवास से सहयोगी दीपक बैरागी के साथ अरुण उइके की रिपोर्ट।
माधवनगर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने दबिश देकर अंतर्राष्ट्रीय सट्टा गिरोह को धर दबोचा है, जो कि इंदौर रोड की आलीशान होटल में रुककर सट्टा संचालित करते थे।
बता दें कि सट्टा गिरोह के सरगना पुणे के दो सगे भाई बताए जा रहे हैं, जो कि एक स्थान के बाजार लैपटॉप के जरिए विभिन्न शहरों में घूम घूम कर सट्टा संचालित करते थे। सटोरिये होंडा कार में बैठकर सट्टा कारोबार संचालित कर रहे थे, जिन्हें मुखबिर की सूचना ने ऋषिनगर कॉम्प्लेक्स के पास गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार कार सवारों से पूछताछ में जानकारी मिली कि उनके सरगना होटल अंजुश्री में रुके हुए थे, जहां से पूरा सट्टा कारोबार संचालित किया जा रहा है, जिन्हें भी पुलिस ने घेराबंदी कर धर दबोचा है। पुलिस ने गिरोह के कुल सात सटोरियों को पकड़ा है, जबकि दो फरार है, जिनके पास पाँच लाख छब्बीस हजार रुपए लैपटॉप, दर्जन भर से ज्यादा महंगे मोबाइल और कार को जब्त किया गया। कार्रवाई के दौरान सटोरी वेस्टइंडीज और श्रीलंका के मैच पर सट्टा लगवा रहे थे। सटोरियों के तार गोवा, मुंबई, कर्नाटक, नई दिल्ली सहित कई देशों में भी मिले हैं। ये सटोरियों को मोटी रकम लेकर ऑनलाइन आईडी और पासवर्ड उपलब्ध करवाते थे, जिस पर सटोरिये बैटिंग करते थे। मैच के अलावा ये मौसम, तूफान, बारिश सहित किसी भी घटना, दुर्घटना या अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर बैटिंग करवाकर करोड़ों रुपए कमाते थे।
एक सूचना लगातार प्राप्त हो रही थी कि जो वेबसाइट के माध्यम से, जो बेटिंग वेबसाइट है, उनके माध्यम से क्रिकेट का सट्टा और साथ ही और किसी तरह के जो बेटिंग के हैं, उनका काम उज्जैन में कुछ लोग कर रहे हैं। इस पर हमने एक डेडिकेटेड टीम लगाई थी। उस डेडिकेटेड टीम ने कुछ जो महत्वपूर्ण सूचनाएं एकत्र की थी, उसी आधार पर यह जानकारी प्राप्त हुई थी कि यहाँ का जो एक मुख्य आरोपी है और वो मूलतः मुंबई में जो काम करने वाले लोग हैं, उनसे हिसाब किताब कल होना है। उसी सूचना के आधार पर हमने काम किया और सवेरे इनको जब मुख्य आरोपी जो उज्जैन का है उसको पकड़ा तो होंडा सिटी कार में उसके पास से एक लैपटॉप और क्रिकेट का जो सट्टा है जो आज एक श्रीलंका और वेस्ट इंडीज का मैच चल रहा था उस पर काम कर रहा था और उस के पास कब्जे से एक लैपटॉप और ये मशीन और उसमें चार मोबाइल इनको पकड़ा। साथ ही साथ इसी सूचना पर जो मुख्य आरोपी जो मूलतः पुणे के रहने वाले हैं उनको दोनों को पकड़ा और बाकी पूछताछ के दौरान उज्जैन के पांच आरोपी और पकड़े गए हैं। इस तरह से कुल सात आरोपी पकड़े गए हैं। इनके कब्जे से पाँच लाख सत्ताईस हज़ार नकद, एक होंडा सिटी कार, एक लैपटॉप, बारह मोबाइल अभी तक पकड़े गए हैं। हमारा इन्वेस्टिगेशन ऑन है। इस इन्वेस्टिगेशन में हमारा फोकस इस बात का रहेगा कि उज्जैन में इनका क्या नेटवर्क है उसका पूरी तरह से पता लगाए और उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
BCN news के लिए उज्जैन से मेहरुद्दीन कप्तान की रिपोर्ट।
अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मध्य प्रदेश श्रमजीवी पत्रकार संघ कन्नौद द्वारा महिलाओं का सम्मान कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें कन्नौद तहसील की शासकीय सेवा में कार्यरत एवं समाज सेवी महिलाओं को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया।
कार्यक्रम में समाज महिला सशक्तिकरण एवं महिला उत्थान पर सभी अतिथियों ने अपने विचार व्यक्त किए और संघ के द्वारा आयोजित सम्मान समारोह की सराहना की। इसी दौरान राजकुमारी कुंडल ने राजनीतिक क्षेत्र में महिलाओं की सहभागिता पर अपने विचार व्यक्त किए। शिक्षिका वंदना एंथोनी ने बेटियों की शिक्षा पर जोर देते हुए ग्रामीण क्षेत्र में माता-पिता द्वारा बेटियों को उच्च शिक्षा से वंचित रखा जाता है, उस पर अपने विचार रखे। राजस्व निरीक्षक सोनल कुशराम ने वर्तमान समाज में किस प्रकार से महिलाओं, बेटियों पर असामाजिक तत्वों द्वारा किए जाने वाले कृत्य की निंदा करते हुए सरकार ने महिला सुरक्षा में कड़े कानून की मांग की। डॉक्टर ममता पांचाल एवं डॉक्टर रीना अग्रवाल ने लॉकडाउन के दौरान किए गए स्वास्थ्य विभाग के काम में जो परेशानी आई उस पर विचार रखे। सभी लोगों से स्वास्थ्य कर्मियों को सहयोग करने की अपील की गई। कार्यक्रम में स्वागत भाषण ब्लॉक अध्यक्ष ओम प्रकाश परमार द्वारा दिया गया। कार्यक्रम का संचालन पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष अतुल गुप्ता द्वारा किया गया एवं आभार संभागीय उपाध्यक्ष विनोद बुतरा द्वारा माना गया। इस अवसर पर मध्य प्रदेश श्रमजीवी पत्रकार संघ कन्नौद के सदस्य संभागीय सह सचिव राकेश अजमेरा, प्रदीप जोशी, भरत शर्मा, चंचल भारतीय, विजय धारीवाल, राजेश परमार, आदित्य श्रोत्रिय, मांगीलाल मालवीय, राजकुमार मोदी, रुपेश यादव, राजेश उपाध्याय सहित पत्रकार मौजूद थे। BCN news के लिए देवास से सहयोगी दीपक बैरागी के साथ अरुण उइके की रिपोर्ट।
छतरपुर में लोकायुक्त पुलिस सागर की टीम ने बीआरसी और नोडल अधिकारी को दस हजार की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया। दरअसल नोडल अधिकारी के द्वारा लिटिल वर्ल्ड स्कूल के संचालक से आरटीई के तहत बच्चों की राशि का प्रपोजल बढ़ाने की एवज में बीस हजार रुपए की रिश्वत मांग की गई थी और जब इस बात की शिकायत स्कूल संचालक कमालपत मिश्रा ने बीआरसी लखनलाल सिसोदिया से की तो शिकायत का निवारण करने की जगह उल्टे बीआरसी ने स्कूल संचालक से एक हजार रुपए प्रति छात्र के हिसाब से कुल साठ हजार रुपए की रिश्वत की मांग कर डाली। इतना ही नहीं, उसकी स्कूल का निरीक्षण कर उसकी मान्यता निरस्त करने की भी धमकी दी। स्कूल निरीक्षण के दौरान स्कूल संचालक से चार हजार की रिश्वत पहले ली गई थी। परेशान स्कूल संचालक कमालपात मिश्रा द्वारा इसकी शिकायत लोकायुक्त पुलिस अधीक्षक सागर से की गई और लोकायुक्त टीम ने शिकायत के सत्यापन के बाद आज रिश्वत की राशि की पहली किस्त दस हजार लेते हुए बीआरसी कार्यालय में बीआरसी लखनलाल सिसोदिया को पकड़ा है। वहीं मामले में नोडल अधिकारी को भी आरोपी बनाया गया है।
जे के डी भार्गव नोडल हैं। 25 जून 2020 को हमने प्रपोजल सेंड किया था इनके पास। दो महीने तक ये निरीक्षण करते रहे। इसके बाद इन्होंने 18 अगस्त को निरीक्षण प्रपत्र हमें प्रतिवेदन दिया और बोले कल तुम्हारा ये हम लॉक करके आगे बढ़ा देंगे। उस दिन के बाद फिर इन्होंने लटकाए रहे लटकाए रहे। कई बार हमने कहा जी नहीं आए, फिर इनकी लिखित शिकायत की हमने बीआरसी को, फिर लिखित शिकायत हमने इनकी डीपीसी में की है और उसके बाद भी कुछ हुआ नहीं।
हाँ, एक्चुअल में छतरपुर ज़िले में छतरपुर ज़िले के एक स्कूल है, private school, little world English school, इसके संचालक हैं कमला प्रसाद मिश्रा। इनके द्वारा छः दिनांक छः तीन दो हज़ार इक्कीस को हमारे पुलिस अधीक्षक महोदय के समक्ष उपस्थित होकर शिकायत की गई थी कि इनके स्कूल में आरटीई के तहत जो बच्चे अध्ययनरत रहे हैं उनके प्रपोजल 2018 और 19 के प्रपोजल को सत्यापन करने के लिए जो नोडल अधिकारी हैं कृष्णदत्त भार्गव, उनके द्वारा बीस हज़ार रुपये की रिश्वत की मांग की जा रही है।
बीसीएन न्यूज के लिए छतरपुर एमपी से आशीष अवस्थी की रिपोर्ट। शरारती तत्वों द्वारा भारतीय किसान यूनियन के लेटर का दुरुपयोग करने पर जिला संगठन मंत्री ने थाने जाकर लिखित में दर्ज कराई शिकायत।
जनपद पंचायत घटिया के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत जलवा के निर्माण कार्य की शिकायत कप्तियत अज्ञात तत्वों द्वारा दिनांक 1 फरवरी 2021 को जिलाधीश महोदय जिला उज्जैन के समक्ष की गई, जिसमें सरपंच सचिव पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए जाँच की मांग की गई। मगर शिकायत पत्र में शिकायतकर्ता ने भारतीय किसान यूनियन के जिला संगठन मंत्री भगवान सिंह सोलंकी को शिकायतकर्ता घोषित करते हुए उनके फर्जी हस्ताक्षर, नाम, पदनाम, किसान यूनियन का नाम आदि का झूठा उल्लेख करते हुए उनका नाम बदनाम करने की साजिश रची गई। संगठन मंत्री को पता लगते ही जिला संगठन मंत्री सोलंकी ने पुलिस स्टेशन घटिया जाकर थाना प्रभारी को एक लिखित पत्र देते हुए अज्ञात असामाजिक तत्वों की खोज कर दंडित करते हुए एक मुकदमा दर्ज करने की मांग की है।
एक फरवरी को गाँव के कुछ कतिपय शरारती तत्वों ने जिलाधीश महोदय के पास उज्जैन पहुँच करके एक शिकायती पत्र दिया है, जिसमें वित्तीय वर्ष 2018 में कुछ नाले निर्माण ग्राम पंचायत जलवा ने किया था। उसमें शायद क्या हुआ क्या नहीं हुआ मुझे नहीं पता। तो उसमें भ्रष्टाचार का आरोप सरपंच सचिव और जो मटेरियल सप्लायर है, जो लाइसेंसी जो मटेरियल सप्लायर महेंद्र सिंह सोलंकी है, इन तीनों के विरुद्ध मतलब शिकायत करके उनके विरुद्ध कार्रवाई करवाने की मांग की है। अब हुआ यह है कि उन्होंने जो पत्र दिया है अज्ञात लोगों ने, उसमें मेरे पद का, मेरे संगठन का नाम, मेरे पद का नाम और फर्जी हस्ताक्षर मेरे करके पूरा नाम पता लिख करके उन्होंने जिलाधीश महोदय को एक शिकायत पत्र दिया है। अब जिसके माध्यम से मेरा सामाजिक प्रतिष्ठा को भी ठेस पहुंची है और इस प्रकार के जो कताब जो कतिपय जो शरारती तत्व हैं, हैं जो ये छुपे रुस्तम है, इस प्रकार ये के प्रकार किसी को बदनाम करने की नीयत से अगर इस प्रकार का कृत्य करते हैं तो इनको खोजना, इनको ढूंढना निहायत जरूरी है। इसकी मांग करते हुए मैंने थाना प्रभारी महोदय के यहाँ आकर के एक अपना एक मेरे यूनियन के लेटर पैड पर ज्ञापन दिया है और मांग की है कि उन शरारती अज्ञात तत्वों को ढूंढा जाए।
BCN news के लिए घटिया उज्जैन से महीरुद्दीन कप्तान की रिपोर्ट।
खातेगांव में युवाओं की एक टीम ने एक नए संकल्प के साथ मना रही है विश्व महिला दिवस। एक युवाओं की टीम जो एक नया आयाम लेकर समाज के बीच जी जान से बदलाव के लिए कार्य कर रही है, बेटियों के लिए एक नया संकल्प लेकर समाज की मानसिकता बदलने का प्रयास कर रही है।
देवास जिले के खातेगांव तहसील के कई गांवों में विश्व महिला दिवस के उपलक्ष्य में एक युवाओं की टीम पिछले पाँच दिनों से अलग अलग गांव में जाकर चौपाल लगाकर लोगों की मानसिकता को बदलने का प्रयास कर रही है। चौपाल के माध्यम से वह लोगों को यह समझाने का प्रयास कर रही है कि जिस तरह ग्रामीण अंचलों में रहने वाली गरीब आदिवासी बच्चों की पढ़ाई बारहवीं कक्षा के बाद रुक जाती है, उन्हें पढ़ाया नहीं जाता है। यह मानसिकता गलत अवधारणा को जन्म देती है। यह अवधारणा खत्म होनी चाहिए और बेटियों को भी पढ़ाकर आत्मनिर्भर बनना चाहिए। युवाओं की टीम ग्रामीण क्षेत्रों में चौपाल लगाकर उन बेटियों की समस्याओं को निकालने का प्रयास कर रही है ताकि उन समस्याओं को समझकर उनका हल निकाल सके। अभी युवाओं की टीम अलग-अलग गांव से ऐसी बच्चों की सूची एकत्रित कर रही है जिनकी पढ़ाई रुक चुकी है या फिर अभी बारहवीं कक्षा में है और उनकी समस्याओं को जानने का प्रयास कर रही है। युवाओं की टीम की प्रमुख अर्पित तिवारी ने जानकारी देते हुए बताया कि समाज की मानसिकता और लोगों की अवधारणाओं बदलने के लिए तथा एक अच्छे समाज के निर्माण के लिए जहां बेटियों को सम्मान मिल अच्छी शिक्षा में बेटियां भी आत्मनिर्भर बने, इस उद्देश्य को लेकर हम कार्य कर रहे हैं।
आज विश्व महिला दिवस के उपलक्ष्य में हम लोगों ने कई गांवों में कैंपिंग की। कैंपिंग के दौरान हम लोगों ने देखा कि आदिवासी इलाकों में आज भी वही मानसिकता लोगों की है जो पुरातन काल में होती थी। आज भी बेटी और बेटों में कई फ़र्क देखा जाता है। हमने गाँव में चौपाल लगाकर, स्कूलों में जाकर गरीब आदिवासी लोगों को यह जागरूक किया कि केवल पैसों के पीछे शिक्षा ना रुके, शिक्षा सभी का अधिकार है, चाहे बेटा हो या बेटी, शिक्षा सभी तक पहुँचे।
BCN news के लिए देवास से हर्षित तिवारी के साथ अरुण उइके की रिपोर्ट।
8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर विद्यालय में अध्ययनरत छात्राओं ने महिला बाल विकास विभाग के नेतृत्व में रैली का आयोजन किया। उक्त महिला जागरूकता रैली को अनूपपुर कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया।
बालिकाओं की साइकिल रैली कलेक्ट्रेट कार्यालय से प्रारंभ होकर नगर भ्रमण करते संपन्न हुई, जिसके दौरान अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर जिला महिला सशक्तिकरण अधिकारी मंजू शर्मा ने अनूपपुर कलेक्टर का वाहन चालक बनकर संचालन किया। उक्त साइकिल रैली के दौरान महिलाओं का सम्मान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के सिद्धांत को पालन करने जन जागृति का संदेश दिया गया।
BCN news के लिए अनूपपुर जिले से भूपेंद्र पटेल की रिपोर्ट।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।